भारतीय जनता पार्टी और जनसंघ के संस्थापक सदस्यों में शामिल शरीफ अहमद मछली वालों की स्मृति में उनके पुत्रों द्वारा केरिंग हैंड फाउंडेशन के बैनर तले रविवार 12 मार्च को विशाल रक्तदान शिविर का आयोजन कराया गया। इस शिविर में लगभग 501 लोगों ने रक्तदान करने के लिए फार्म भरा है। रक्तदान को महादान बताया गया है। रक्तदान करने की वजह से ब्लड बैंकों में रक्त की कमी नहीं आती है। कार्यक्रम के आयोजक शाहिद अहमद ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हमारे पिताजी स्वर्गीय शरीफ अहमद मछली वाले भारतीय जनता पार्टी और जनसंघ के संस्थापक सदस्य थे और वह अपने समाजसेवा के कार्यों की वजह से जाने जाते थे। आज वह हमारे बीच नहीं है तो हम उनकी परंपरा को आगे बढ़ा रहे हैं। इसके लिए हमने एक एनजीओ बनाया जिसका नाम केयरिंग हैंड्स है। इस एनजीओ के माध्यम से हम विभिन्न समाजसेवा के कार्य करते हैं। इसी तारतम्य में हमने आज आनंद नगर कोकता में विशाल रक्तदान शिविर का आयोजन किया है। जैसे कि आप जानते हैं कि इन दिनों रक्त की कमी है. जहां देखो वहां पर मैसेज वायरल होता दिखाई देता है कि ब्लड की आवश्यकता है। इसके चलते हमने रक्तदान शिविर का आयोजन किया है। हमारा लक्ष्य 501 लोगों द्वारा रक्तदान कराना है, जिसके लिए 501 लोगों द्वारा फॉर्म भरे गए हैं और शुरुआती कुछ घंटों में 100 लोगों ने रक्तदान कर दिया है। शिविर की समाप्ति तक हम लक्ष्य को प्राप्त कर लेंगे।
देखिए, जैसा कि आप देख रहे हैं, आज यहाँ आनंदपुरा कोकटा में ब्लड डोनेशन कैंप का आयोजन किया जा रहा है और ये आयोजन हमारे स्वर्गीय पिता श्री शरीफ अहमद की स्मृति में किया जा रहा है। हमारे पिता जो कि भारतीय जनता पार्टी के संस्थापक सदस्य रहे हैं और लगभग पिछले 60 वर्षों से समाज सेवा के क्षेत्र में लगातार सक्रिय रहे हैं। आज वो हमारे बीच रहे, नहीं रहे, उनकी परंपरा को आगे बढ़ाते हुए हम लोग लगातार समाज सेवा के क्षेत्र में काम कर रहे हैं। उनकी याद में आज यहाँ पर ब्लड डोनेशन कैंप का आयोजन किया जा रहा है। इस आयोजन में हमारा लक्ष्य 501 का हमने टारगेट रखा है कि आज यहाँ पर 501 लोग ब्लड डोनेट करें। जैसा कि आप जानते हैं कि रक्त की आवश्यकता आज हमारे चिकित्सा के क्षेत्र में कितनी ज़रूरी है। रोज़ हम देखते हैं एक्सीडेंट में लोग मारे जा रहे हैं रक्त की कमी की वजह से, दूसरी बीमारियां हैं, अन्य कारण हैं जिसमें रोज़ हमें रक्त की आवश्यकता पड़ती है। इसलिए हम यहाँ पर आज हमने ये आयोजन किया है और आगे भी हम इस तरह के आयोजन लगातार करते रहेंगे।
उनके नाम से आपने कौन सा फाउंडेशन खोला?
आ, हमारी एक संस्था जो है केयरिंग हैंड फाउंडेशन, उसके माध्यम से ये आज यहाँ पर आयोजन किया जा रहा है।
नाम बताइए।
केयरिंग हैंड फाउंडेशन, शाहिद अहमद।